अवैध और जहरीली शराब बनाने वाला ग्राम सिपावरा बांसखेड़ी का सरपंच भले ही सत्तारूढ़ भाजपा के नेताओं के संपर्क में हो पर उसके यहां अवैध और जहरीली शराब बनाने का अड्डा पकड़ाने के बाद प्रशासन उसके खिलाफ कार्रवाई करने में किसी भी प्रकार की कोताही नहीं बरत रहा है। पुलिस में प्रकरण दर्ज करवाने के बाद रविवार को कलेक्टर आशीष सिंह के आदेश पर जिला प्रशासन और पुलिस की टीम ने उसके गांव पहुंचकर उसके मकान एवं अन्य संपत्तियों को जमींदोज कर दिया। यही नहीं उसकी गिरफ्तारी की कोशिश के साथ ही उस पर रासुका की कार्रवाई किए जाने की तैयारी की जा रही है। यहां आपको बता दें कि भैरवगढ़ थाने के अंतर्गत आने वाली ग्राम पंचायत बांसखेड़ी के सरपंच नरेंद्र कुमावत द्वारा पिछले काफी समय से स्प्रिट और यूरिया से अवैध और जहरीली शराब बनाने का अड्डा संचालित किया जा रहा था। सूचना मिलने पर पुलिस और प्रशासन की टीम ने उसके शराब के अड्डे पर कार्रवाई की थी और 4000 लीटर से अधिक शराब बनाने में इस्तेमाल होने वाली स्प्रिट और बड़ी मात्रा में यूरिया बरामद की थी। जहरीली शराब बनाने में इस्तेमाल होने वाली स्प्रिट के आठ ड्रम तो एक कुएं से बरामद किए गए थे। पुलिस ने इस मामले में उसके खिलाफ तीन सौ इकतालीस एक और दो सहित धारा उनचास में आपराधिक प्रकरण दर्ज किया है। रविवार को पुलिस और प्रशासन की टीम ने एसडीएम घटिया गोविंद दुबे के मार्गदर्शन में बांसखेड़ी पहुंचकर सरपंच नरेंद्र कुमावत के तीन अवैध मकानों को जमींदोज कर दिया। दरअसल उसने सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के बगल की सरकारी जमीन पर अतिक्रमण कर रखा था। इस दौरान सीएसपीएआर नेगी, थाना प्रभारी भैरवगढ़ योगेंद्र सिसोदिया, पवासा टीआई मुनेंद्र गौतम, तहसीलदार शिवराम कनाशे, नायब तहसीलदार लोकेश चौहान, घटिया के सीईओ रविकांत एवं कनिष्ठ आपूर्ति अधिकारी नीलेश जाधव भी मौजूद थे। सरपंच नरेंद्र कुमावत द्वारा पिछले काफी समय से स्प्रिट और यूरिया से अवैध और जहरीली शराब बनाने का अड्डा संचालित किया जा रहा था। सूचना मिलने पर पुलिस और प्रशासन की टीम ने उसके शराब के अड्डे पर कार्रवाई की थी और 4000 लीटर से अधिक शराब बनाने में इस्तेमाल होने वाली स्प्रिट और बड़ी मात्रा में यूरिया बरामद की थी।